बच्चों, आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे पुस्तक, हिंदी पाठ्य पुस्तक है ये कक्षा पाँच की। तो इसमें आज हम लोग देखेंगे ये कविता है, Mulywan Hai Samay, ये पाठ चौदह ये कविता दी गई है। तो इसके पहले हम लोगों ने पाठ अट्ठारह तक के वीडियो देख चुके हैं। आज हम लोग देखेंगे Mulywan Hai Samay। तो सबसे पहले हम इस कविता को पढ़ेंगे और पढ़ने के बाद हम इसका अर्थ बताएंगे और इसके बाद हम इसके अभ्यास प्रश्नों को हल करेंगे। तो हमें कविता को ध्यान से सुनना है जिससे कि हम इसके प्रश्न का उत्तर आसानी से समझ सकें और आसानी से दे सकें। तो हम पढ़ते हैं, सबसे पहले हम प्रस्तावना पढ़ेंगे। प्रस्तुत कविता में बताया गया है कि जीवन की विविध स्थितियों से बच्चे आत्मविश्वास से जी सकें, इसी बात को ध्यान में रखते हुए कविता का चयन किया गया है। मेहनत, समय का महत्व, परोपकार, अनवरत काम करने की लगन आदि गुण सफल जीवन जीने के लिए आवश्यक हैं। अब इसमें हम कविता को पढ़ते हैं। घूम लिए हम खूब बाग में, कर ली दुनिया की चर्चाएं, आओ बैठें झील किनारे, नए ढंग से पाठ पढ़ाएं। तिनका तिनका चुन कर लाकर बया घोंसला बुनती है, जो मेहनत हाथों से करते उनकी किस्मत बनती है। त्याग नींद का मोह सवेरे, चिड़िया हमें जगाती है, Mulywan Hai Samay बहुत ही हम सबको बतलाती है। दाना दाना खोज बीन कर चींटी अन्न जमा करती है, बुरे समय के लिए बचाओ यह शिक्षा हमको देती है। देखो कांटे ओढ़ पहनकर फूल सभी मुस्काते खिलते, वहीं सुखी हो सहे मुसीबत इन जैसे ही हंसते हंसते। इसी नदी को देखो बहती कभी न रुकती दिन हो शाम, और करो कुछ और बढ़ो कहती लेती नहीं विश्राम। पीपल बरगद नीम के नीचे पथिक सदा करते आराम, सज्जन कभी न दुख देते आते सदा सभी के काम। तो इसके बाद हम इसका एक बार अर्थ भावार्थ देख लेते हैं। तो जैसे इसमें दिया गया है, इसके जो लेखक हैं, इसमें लेखक नहीं दिया गया है। तो अब यहाँ पे घूम लिए हम खूब बाग में, कवि कहता है कि हमने खूब बाग में बगीचे में घूम लिया है, कर ली दुनिया की चर्चाएं और दुनिया की संसार की चर्चाएं कर ली हैं, उनके विषय में हमने बातें कर लिया है। आओ बैठें झील किनारे, अब जो है हम झील के किनारे बैठते हैं और नए ढंग से पाठ पढ़ाएं और जो भी हमने अभी तक सीखा है उसको हम एक दूसरे से चर्चा करते हैं और बताते हैं। फिर इसके बाद है तिनका तिनका चुन कर लाकर बया घोंसला बुनती है। बया चिड़िया जो है एक एक तिनका ला करके पेड़ों पे अपना घोंसला बुनाती है। जो मेहनत हाथों से करते उनकी किस्मत बनती है और जो लोग अपने हाथों से मेहनत करते हैं उनकी अच्छी किस्मत होती है, उनकी किस्मत बन जाती है और इसीलिए हमें कभी आलस नहीं करना चाहिए। त्याग नींद का मुँह सवेरे चिड़िया हमें जगाती है। हमें चिड़िया से शिक्षा लेना चाहिए कि सुबह सुबह नींद को त्याग कर, नींद को छोड़कर वो सुबह सुबह हमको जगाने के लिए आती है। Mulywan Hai Samay बहुत ही हम सबको बतलाती है और हमें बताती है कि समय बहुत मूल्यवान है, इसलिए नींद को त्यागो और सुबह उठ जाओ। आगे है, दाना दाना खोजबीन कर चींटी अन्न जमा करती है। एक एक दाना इधर उधर से सारा दिन इधर उधर घूमा करती है चींटी और एक एक दाना खोजबीन करके इकट्ठा करती है, जमा करती है अपने बिल में। बुरे समय के लिए बचाओ, यह शिक्षा हमको देती है और, और ये हमें, ये हमको, हम चींटी से हमें यही शिक्षा मिलती है कि बुरे समय के लिए हमें अन्न को या सामान को, धन को, समय मतलब हर, हर चीज़ को हमें बचा के रखना चाहिए। जिस प्रकार से चींटी एक एक अनाज को इधर उधर एक एक दाना को खोज के जमा करती है और उसी प्रकार से हमें भी अपने मतलब अपने हमें अनाज है और भी सामान जो है हमें बचा कर रखने चाहिए, कब हमें किस सामान की ज़रूरत पड़ जाए। और इसके बाद आता है कि देखो कांटे ओढ़ पहनकर फूल सभी मुस्काते खिलते। जैसे हम गुलाब के ही फूल को ले लेते हैं, गुलाब के फूल में कितने कांटे होते हैं पेड़ में, लेकिन वो उनके बीच में फूल अच्छे से खिल जाता है और मुस्कुराता रहता है। वही सुखी जो सही मुसीबत, इन जैसे ही हँसते हँसते। इन पेड़ों से हमें सीखना चाहिए कि जो मुसीबत में रहकर, जो मुसीबत में रहता है, मुसीबत सह लेता है, वो जीवन में सुखी रहता है और हमेशा हंसता मुस्काता रहता है। इसी नदी को देखो बहती कभी न रुकती दिन हो शाम। नदी को देखो, नदी से हमें शिक्षा लेनी चाहिए कि वो दिन रात बहती रहती है, चाहे दिन हो या शाम हो या सुबह दोपहर, किसी भी समय हम देखते हैं नदी हमेशा निरंतर बहती रहती है। और करो कुछ और बढ़ो, कहती लेती नहीं विश्राम। और कहती है कि हमेशा हमें आगे बढ़ना चाहिए, हमेशा कुछ करते रहना चाहिए, कभी भी आराम नहीं करना चाहिए। पीपल बरगद नीम के नीचे पथिक सदा करते आराम। पीपल बरगद नीम ये सब पेड़ के नाम दिए गए हैं। इन पेड़ों के नीचे जो पथिक है, जो राहगीर हैं, वो आराम करते हैं। सज्जन कभी न दुख देते, आते सदा सभी के काम। और जो सज्जन मनुष्य हैं, जो सज्जन पुरुष हैं, वो हमेशा जो है हमेशा एक दूसरे के काम आते हैं, दूसरों के काम में आते हैं और कभी किसी को दुख नहीं देते हैं। अब इसके बाद इस बार हम इसका शब्द अर्थ देख लेते हैं। शब्द अर्थ में चर्चा चर्चा मीन होता है ज़िक्र, वार्तालाप, मोह मीन होता है ममता और किस्मत का अर्थ है भाग्य, मूल्यवान यानी कीमती। और इसके बाद आता है त्याग त्याग का अर्थ है छोड़ देना, विश्राम का अर्थ है आराम और पथिक का अर्थ है यात्री। इसके बाद हम इसके अभ्यास प्रश्न देखते हैं। तो इसमें पहले मौखिक प्रश्न दिया गया है कि कविता की पंक्तियाँ पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर बताइए। पीपल बरगद नीम के नीचे पथिक सदा करती आराम, सज्जन कभी न दुख देते, आते सदा सभी के काम। तो इसमें पहला प्रश्न दिया गया है कि उपयुक्त पद्यांश में आए वृक्षों के नाम लिखें। तो हम कविता को देखते हैं, कविता को पढ़ते हैं, इसमें कौन कौन से पेड़ों के नाम आए हैं? पीपल है, बरगद है, नीम है, इन तीन पेड़ों के नाम इसमें आए हुए हैं। वृक्ष क्या करते हैं? तो वृक्ष जो है पथिक को आराम देते हैं, यानी पथिक जो राहगीर होता है पेड़ के नीचे बैठकर आराम करता है। फिर आगे आता है प्रश्न गा, सज्जन कैसे होते हैं? सज्जन हमेशा दूसरों के काम में आते हैं और कभी भी दूसरों को दुख नहीं देते हैं। इसके बाद हम आते हैं लिखित प्रश्नों पर। तो प्रश्न क्या एक है, सही विकल्प पर सही का निशान लगाइए। तो पहला का है कि किन की किस्मत बनती है? तो हमने अभी कविता में पढ़ा था कि जो मेहनत करते हैं उनकी किस्मत बनती है। हमें किसका त्याग करना चाहिए? हमें नींद का त्याग करना चाहिए। क्या निरंतर बहती रहती है? नदी निरंतर बहती रहती है। इसके बाद हम आगे प्रश्न संख्या दो पे आते हैं कि निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तो ये प्रश्न हमें लिखित रूप से देने हैं, तो इन प्रश्नों के उत्तर हम देख लेते हैं कॉपी पे। इसमें पहला प्रश्न है कि बया अपना घोंसला किनसे बनती बनाती है? तो इसका उत्तर है कि बया अपना घोंसला तिनका जोड़कर बनाती है। इसके बाद आता है खा प्रश्न, Mulywan Samay के विषय में हमें कौन बताती है? तो इसका उत्तर है कि Mulywan Samay के विषय में हमें चिड़िया बताती है। और इसके बाद है गा, चींटी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? तो इसका उत्तर है कि चींटी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें कभी भी हार नहीं माननी चाहिए, हमेशा मेहनत करनी चाहिए। इसके बाद आता है घा, नदी के जीवन से हमें क्या सीख मिलती है? नदी द्वारा हमें सीख मिलती है कि हमें निरंतर आगे बढ़ते रहना चाहिए। इसके बाद आता है आगे प्रश्न संख्या तीन हम देखते हैं। इसमें प्रश्न संख्या तीन में क्या दिया गया है? कविता की पंक्तियां पूर्ण कीजिए। इस कविता को देख लेते हैं। इसमें कविता की लाइनों को हमें पूरा करना है। तो प्रश्न संख्या तीन है, कविता की पंक्तियां पूर्ण कीजिए। तो का है, त्याग नींद का त्याग नींद का मोह सवेरे, चिड़िया हमें जगाती है। Mulywan Hai Samay बहुत ही हम सबको बतलाती है। इसके बाद खा है, इसी नदी को देखो बहती, कभी न रुकती दिन हो शाम, और करो कुछ और बढ़ो, कहती लेती नहीं विश्राम। आगे आता है प्रश्न संख्या चार कि कविता पढ़कर बताइए कि प्रकृति के निम्नलिखित उप, उप, उपादान हमें क्या शिक्षा देते हैं। तो बया चिड़िया को हम देखते हैं तो बया क्या है, मेहनत करने से मेहनत करने वालों की किस्मत बनती है। बया चिड़िया हमें क्या शिक्षा देती है कि मेहनत करने वालों की किस्मत बनती है। चिड़िया, चिड़िया से हमें क्या शिक्षा मिलती है, समय मूल्यवान होता है। और चींटी से हमें क्या शिक्षा मिलती है, हमें कभी हार नहीं माननी चाहिए, हमेशा मेहनत करनी चाहिए। फूल से हमें क्या शिक्षा मिलती है, मुसीबत सहने वाले सुखी होते हैं, यानी जो व्यक्ति मुसीबत को सहन करते हैं वो सुखी होते हैं। नदी से क्या सीख मिलती है, नदी हमेशा कुछ करने और आगे बढ़ने की शिक्षा देती है। पेड़, पेड़ से क्या सीख मिलती है, सज्जन व्यक्ति किसी को दुख नहीं देते और सबके काम आते हैं। जिस तरह से पेड़ की छाया में जो है पथिक आराम करता है, उसी तरह से जो सज्जन व्यक्ति होते हैं वो किसी को दुख नहीं देते हैं, बल्कि सभी के काम आते हैं। अब आगे आता है भाषा ज्ञान। निम्नलिखित शब्दों के विपरीत अर्थ वाले शब्द लिखिए। सफलता का असफलता, मूल्यवान बेकार या हम अमूल्यवान लिख सकते हैं, सुखी का दुखी, मीठा का तीखा और मेहनत का आलस और बुरा का भला, हंसना का रोना, सज्जन का दुर्जन। इसके बाद आता है प्रश्न संख्या दो। नीचे दिए गए शब्दों का उच्चारण तो लगभग सामान समान है, लेकिन अर्थ भिन्न है। ऐसे शब्दों को श्रुति सम भिन्नार्थक शब्द कहते हैं। इन शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो सबसे पहले आता है बाग। बाग में पेड़ पौधे होते हैं। इसके बाद आता है बाघ। बाघ क्या है? बाघ जंगल में रहता है। बाघ एक जानवर का नाम है। अब इसके बाद आता है हंस। हंस एक पक्षी है। फिर हंस, हंस मतलब जोकर को देखकर लड़का हंस पड़ा। अब अन्न, अन्न का है किसान अन्न उगाने का काम करता है या किसान अन्न उगाता है। और अन्य पढ़ने के अलावा हमें अन्य कार्य करने चाहिए। तो ये हमारे शब्द हो गए जो श्रुति संभिन्नार्थक शब्द हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।